नमस्कार, मैं विपुल सिंह आप सभी का हमारे इस YouTube channel BHU study capital पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपका जो पहला पेड मॉक टेस्ट हुआ था, जो कि कुछ दिन पहले हुआ, उसका रिजल्ट आज देने का समय आ चुका है कि कौन से लोग टॉपर की लिस्ट में हैं और कौन-कौन से लोगों ने अपना टेस्ट दिया था अच्छे से। तो ये चीज़ें आज मैं इस बताऊंगा। उससे पहले रिजल्ट डिक्लेयर करूं उससे पहले एक दो छोटी-छोटी बातें जान लीजिए, उसके बाद आपका रिजल्ट मैं बताता हूं कि किसका कितना रैंक है। सबसे पहले तो पेपर के विषय में कुछ लोगों ने कहा कि पेपर कुछ हार्ड था और कठिन था, तो ये वास्तविकता भी है। इस बार का पेपर कठिन था, पिछले बार के मुकाबला जो पिछला फ्री मॉक टेस्ट हुआ था वो पेपर आसान था और इस बार का पेपर कठिन था। तो इसमें बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। जो आपका जो मॉक टेस्ट बनाया गया है, जो ऑनलाइन Test series आपके लिए बनाई गई है, ये आपके प्रैक्टिस के लिए ही बनाई गई है, ताकि अगर BHU आपके लिए कठिन प्रश्न पत्र देता है तो वो आप कैसे करेंगे उसका भी आपको एक अंदाज़ा हो जाए। अगर बहुत ज़्यादा आसान पेपर आ जाता है तो उसका पेपर आप कैसे करेंगे। इसीलिए पेपर का लेवल कभी अप होगा, कभी हाई होगा, कभी अप होगा, कभी लो होगा, ये चीज़ें चलती रहेंगी, तभी आपका प्रैक्टिस बेहतर होगा। जैसे मैंने 5 ऑनलाइन टेस्ट की बात की है, उसके पहले एक फ्री मॉक टेस्ट आपको दिया गया था, फिर एक मेगा टेस्ट आने वाला है। तो इस सब में लेवल धीरे-धीरे कभी ऊपर जाएगा, कभी नीचे होगा, ताकि आप BHU entrance exam को हर प्रकार से देने के लिए तैयार हो जाएँ। तो ऐसा नहीं है आपको मॉक टेस्ट हम लोग बहुत ईजी प्रोवाइड करा दें कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा नंबर पा करके सब लोग 300 से ऊपर ज़्यादा नंबर पा जाएँ और फिर सोचें कि मेरी तैयारी बहुत बेहतर है। तो इसका कोई मा-, मायने नहीं है, क्योंकि BHU entrance exam का पेपर कभी-कभी लेवल अप भी हो जाता है, कभी-कभी बहुत डाउन भी हो जाता है। इसलिए हर मुकाबले में हम लोगों को तैयार रहना है कि जैसा भी पेपर आएगा हम अपना प्रदर्शन अच्छा करें, इसीलिए आपके लिए पेपर में वेरिएशन किया जाता है। तो आज, आज जल्दी ही मैं आपका रिजल्ट बताने वाला हूँ। उससे पहले मेगा टेस्ट भी आपका होने वाला है 12 जून को। 12 जून को शाम दो से प-, दो से चार के बीच में आपका मेगा टेस्ट होने वाला है, जो कि व्हाट्सएप पे आप जिन्होंने भी कांटेक्ट कर लिया है, जिनका भी रजिस्ट्रेशन हो गया है, उनको पेपर भेजा जाएगा। उसके बाद पासवर्ड जो है आपको 1:50 पर एक यूट्यूब वीडियो लॉन्च होगा, मैंने बताया ही था कि मेगा टेस्ट का, और उसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो 12 को एक, एक बज के पचास मिनट पे लॉन्च होगा। और अभी तक अगर जो डायरेक्ट रिजल्ट देख रहे हैं उन्होंने टेस्ट नहीं दिया है, ये ऑनलाइन पेड टेस्ट नहीं लिया है, वो, वो चाहें तो ये टेस्ट ले सकते हैं, ये ऑनलाइन Test series ले सकते हैं। उनका जो ये पेपर हो चुका है, जैसे, अ, फ्री मॉक टेस्ट हुआ, उसके बाद ये पहला पेड मॉक टेस्ट हो चुका है, तो ये दोनों पेपर भी उनको अवेलेबल करा दिया जाएगा। वो चाहेंगे तो 2 घंटे का अपना समय देंगे, तो ये जो पेपर हो चुके हैं वो भी दे सकते हैं अगर उन्होंने टेस्ट सीरीज़ परचेज करते हैं तो। तो ये सब बातें हैं, तो इसलिए आप लोग टेस्ट सीरीज अगर जल्दी से जल्दी परचेज कर लीजिए जिन्होंने नहीं किया, और डायरेक्ट अगर रिजल्ट देख रहे हैं बाकी लोगों का। इसके साथ साथ मेगा टेस्ट के लिए आप लोग तैयार रहेंगे, क्योंकि मेगा टेस्ट में भी जो टॉपर्स होंगे उनके लिए कुछ प्राइजेज रखे जाएंगे, उनके लिए भी कुछ, कुछ ऑफर्स ज़रूर रखे जाएंगे। उसके बारे में मैं डिटेल उसी वीडियो में बताऊँगा उसी दिन 12 को। तो आइए बात करता हूँ रिजल्ट पर कि आप सभी का रिजल्ट कितना था। सबसे पहले तो ये देखिए, मैं नीचे से दिखा रहा हूँ जिन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया है और ठीक ठाक नंबर लाया है उनका नाम इसमें लिखा हुआ है। उसके साथ साथ ये और धीरे धीरे मैं चल रहा हूँ ऊपर और टॉप 10 का रिजल्ट आपको बताऊंगा, टॉप 10 रैंक में कौन है। ये आप देख सकते हैं नाम, लेकिन मैं बाद में भी इसका नाम दिखा दूंगा, पहले देख लीजिए आप ऊपर का रिजल्ट देख लेते हैं। सबसे पहले दसवें नंबर पे हैं अक्षय कुमार, एक सौ इक्यासी नंबर के साथ अक्षय कुमार हैं दसवें नंबर पे, आपको हार्दिक बधाई है। उसके बाद प्रथमेश मणि तिवारी एक सौ अट्ठासी नंबर के साथ तीन सौ साठ में। ये नंबर इस बार कम हुआ है, इसमें घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि पेपर काफ़ी कठिन था। तो आप ये मान के चलिए कि लगभग पचास नंबर इसमें, पहली बात तो इसमें चार नंबर आप एक्स्ट्रा ऐड कर लीजिएगा अपना, क्योंकि उसमें थोड़ा सा एरर हुआ था जो काउंट काउंटिंग हुई है, तो काउंटिंग में एरर है चार नंबर, तो इसमें आप खुद ही ऐड कर लेंगे जो भी आपका स्कोर कार्ड जाएगा। उसके साथ साथ आपका जो ये मार्क्स आया है उसमें लगभग आप पचास नंबर अपना एक्स्ट्रा समझिए, क्योंकि इस बार का पेपर टफ था और लगभग पचास नंबर आप अगर इजी पेपर होता तो इजी में आप पचास नंबर प्लस करके पाते। प्रथमेश मणि तिवारी का है एक सौ अट्ठासी नंबर नौवें स्थान पे, सत्यम मिश्रा का है एक सौ नब्बे नंबर नौवें आठवें स्थान पे, कृपा सागर एक सौ संतानवे नंबर के साथ सातवें स्थान पर, सुरभि है दो सौ तीन नंबर के साथ पाँच छठवें स्थान पर। पाँचवें स्थान पर ये देखिए, इनका नाम नहीं क्लियर था, सिर्फ ईमेल आईडी इन्होंने डाला था, ये जिसका भी ईमेल आईडी वो देख लेंगे अपना, सुरजैन करके है जिनका दो सौ पाँच नंबर है पाँचवें स्थान पर। चौथे स्थान पर प्रशांत यादव दो सौ ग्यारह नंबर के साथ, इनको भी हार्दिक बधाई। ऋतिक राज दो सौ तेईस नंबर के साथ तीसरे स्थान पर, एक बार फिर से ऋतिक को बधाई, ऋतिक पिछले टेस्ट में भी अच्छा प्रदर्शन किया था। कृपा सागर ने भी अच्छा किया था, प्रथमेश ने भी, ऐसे कुछ नाम मुझे याद आ रहे हैं। फिर अश्वनी कुमार दो सौ तैंतालीस नंबर के साथ दूसरे स्थान पर। उसके बाद पहले स्थान की अब बात कर लेते हैं, कृपा शंकर दो सौ छप्पन नंबर के साथ पहले स्थान पे हैं। तो कृपा शंकर को भी हार्दिक बधाइयाँ, आप लोग भी अपने दोस्त कृपा शंकर को हार्दिक बधाई दे सकते हैं, क्योंकि इन्होंने पहले टेस्ट में भी अच्छा प्रदर्शन किया था। इसमें से लगभग टॉप टेन में से मैं देख रहा हूँ लगभग पाँच छः नाम हैं जिसको मैं पहले टेस्ट में याद आ रहा है कि अच्छा प्रदर्शन इन लोगों का हुआ था, जो पहला फ्री मॉक टेस्ट हुआ था। तो इस मॉक इस मॉक टेस्ट में उसके बाद एक और रिजल्ट की बात मैं कर लेता हूँ। यहाँ पर है, हाँ, ये इशिता का रिजल्ट है। इसमें थोड़ी सी एक समस्या आ गई थी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से। इनका विदाउट निगेटिव मार्किंग के दो सौ सैंतीस नंबर है, लेकिन इनका निगेटिव मार्किंग कितना था ये चीज़ काउंट नहीं हो पाया, जो कैलकुलेशन में हो नहीं पा रहा था, कुछ समस्याएं आ रही थी, टेक्निकल प्रॉब्लम आ रहा था। तो इनका भी दो सौ सैंतीस है। अब जितना भी इनका प्रश्न गलत हो उतना नंबर इनका माइनस कर लेंगे ये। तो इनको भी हार्दिक बधाई, क्योंकि इनका भी पेपर अच्छा हुआ है। तो ये लोगों ने अच्छा पेपर किया है, अच्छा प्रदर्शन आपका हुआ है। टॉप टेन जो भी आए हैं उनको बधाई देता हूँ, और जो टॉप टेन में नहीं आए हैं अभी अच्छा प्रयास करते रहिए। आप लोगों के भी मार्क्स आपके ईमेल आईडी पर स्कोर कार्ड भेज दिए जाएंगे, उसका निगेटिव मार्किंग के हिसाब से आप अपना आकलन कर लेंगे। और जो मेगा टेस्ट होने वाला है जो कि फ्री है, वो सभी लोग व्हाट्सएप पे अपना रजिस्ट्रेशन करा ही चुके हैं, तो जिन्होंने नहीं कराया वो करा लेंगे, और बाकी लोग अपना टेस्ट देने के लिए तैयार रहिए। और जो ये मेगा ये Test series चल रही है इसको देते रहिए, लगातार ऐसे ही पेपर का लेवल चेंज होता रहेगा और आपके लिए प्रैक्टिस बेहतर होती रहेगी। और आप लोगों को ये पेपर कैसा लगा है ये आपने बता ही चुका है, और अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिए, अच्छी तैयारी करते रहिए। मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में, तब तक बारह तारीख वाले टेस्ट के लिए तैयारी कीजिए और बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप BHU Study Capital के साथ जुड़े हुए हैं, आपका एंट्रेंस एग्जाम आराम से क्लियर होगा, बिल्कुल बेझिझक आराम से पढ़ाई करते रहिए। और जो मैं प्लान बताते जा रहा हूँ उसी प्लान के अनुसार अगर टास्क आप लेते हैं तो आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, सभी को शुभकामनाएं। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक धन्यवाद, नमस्कार।